तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं चार डिफरेंट कंपनीज और चार डिफरेंट फोन्स के बारे में। और यहाँ पर जो मैंने प्राइस रेंज सेट करा है वो 25 से लेकर तीस हज़ार के बीच में, क्योंकि यहाँ पर मिड रेंज सेगमेंट में आपको चाहिए एक बेहतर सा फोन और सभी कंपनी ने बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स अपने फोन्स में दिए हैं और कुछ तो यहाँ पर फ्लैगशिप के लेवल के भी आपको फीचर अपने फ़ोन फ़ोन के प्राइस के अकॉर्डिंग देखने को मिल जाएंगे। तो बिल्कुल वीडियो लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि हम यहाँ पर देखने वाले हैं वीवो का फोन रखा है मैंने v30e, सेकंड आपको देखने को मिल जाएगा oneplus nord ce 4, third position पर रखा है मैंने यहाँ पर रियलमी की तरफ से आने वाला 12 pro plus और लास्ट में आपको oppo reno 11 देखने को मिल जाएगा। तो क्या क्या डिफरेंसेस है, क्या क्या चीज़ें आपको इसमें देखने को मिल जाती है, बिल्कुल वीडियो लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर डिजाइन को कवर किया जाए तो यहाँ पर एक चीज़ है कि इस मिड रेंज सेगमेंट में आपको कुछ फोन में प्लास्टिक बैग मिलता है, कुछ में ग्लास मिल जाएगा। तो यहाँ पर reno 11 में ग्लास यूज़ कराए, realme 12 pro में आपको वीगन लेदर में देखने को मिल जाएगा और दो फोन जो वीवो और सी फोर है आपके सामने, इनमें आपको प्लास्टिक बैग देखने को मिल जाएगा। लेकिन ओवरऑल डिजाइन ऑब्वियसली काफ़ी अच्छी है, किसी में दो लेंसेज यूज़ करें कंपनी ने, किसी में आपको तीन लेंसेज देखने को मिल जाएंगे। और ओवरऑल यहाँ पर फोन का वेट अगर देखें तो सभी फोन 200 ग्राम से नीचे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा हैवी वेट वाला फोन जो इस फोन में है वो आपको realme 12 pro plus दिखता है, जो सबसे ज़्यादा हैवी वेटेड में देखने को मिल जाएगा। और सबसे ज़्यादा लाइट वेट फोन यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलता है वीवो की तरफ से आने वाला फोन। और ओवरऑल डिज़ाइन और लुक्स के मामले में सारे फ़ोन काफ़ी बेहतरीन से, कलर्स वगैरह ऑब्वियसली टेक्सचर्स वगैरह सबके सारे बेहतरीन से मिल जाएंगे। लेकिन एक मिड रेंज सेगमेंट में ग्लास ऑब्वियसली आपको यहाँ पर ओप्पो ने प्रोवाइड किया है। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले डिस्प्ले क्वालिटी की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखते हैं तीन फोन में आपको थ्री डी कर्व डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। लाइक वीवो, रियलमी और ओप्पो ने आपको थ्री डी कर्व डिस्प्ले दिया है। ओप्पो सॉरी वन प्लस के फोन में आपको जो है यहाँ पर फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पर जो है एजेस और बेजल्स ऑब्वियसली कम है, सेंटर में पंच होल दिया है। लेकिन अगर आप देखें एंगल ऑफ व्यू, वो आपको थ्री डी कर्व डिस्प्ले में ऑब्वियसली ज़्यादा बेटर मिलता है। किसी भी एंगल से आप वीडियो का प्ले यहाँ पर देखते हैं तो आनंद यहाँ पर ले पाएंगे। बाकी सबकी का साइज 6.7 इंच के साथ आता है, full H D plus AMOLED panel है और यहाँ पर आपको उसी के साथ साथ वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट सभी फोन में आपको देखने को मिल जाएगा। H D R ten plus का सर्टिफिकेशन अवेलेबल है सभी फोन्स के अंदर, लेकिन पिक ब्राइटनेस में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस नजर आता है आपको। हायर पिक ब्राइटनेस सबसे ज़्यादा जो मिलती है आपको v30e में मिलती है, जो कि थर्टीन हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस इस फोन में मिलता है। और ओप्पो के फोन में आपको एट हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगा। realme 12 pro plus यहाँ पर देता है नाइन हंड्रेड फिफ्टी निट्स और लास्ट अगर देखें हम वन प्लस के फोन में तो आपको इलेवन हंड्रेड निट्स का पिक ब्राइटनेस ऑब्वियसली यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो सबसे ज़्यादा लाइटिंग कंडीशन ऑब्वियसली आउटडोर में आपके वीवो के फोन में हो जाएगी। H D R ten plus certification सभी में अवेलेबल है और उसी के साथ साथ I P ratings भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। लेकिन सबसे ज़्यादा बेटर I P rating आपको वीवो के फोन में दी है। इसमें आप वाटर रेजिस्टेंस और डस्ट रेजिस्टेंस ऑब्वियसली सभी फोन में आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन किसी भी फोन को आप पानी में यहाँ पर जो है डुबकी नहीं लगा सकते, सभी के अंदर स्प्लैश रेजिस्टेंस वगैरह अवेलेबल है। कैमरे वाला पॉइंट सबसे ज़्यादा मैंडेटरी होता है। यहाँ पर आके सारे डाउट आपके सामने क्लियर हो जाते हैं कौन से फोन में क्या ज़्यादा बेटर चीज़ है। Because सबसे पहले अगर देखा जाए तो कैमरा क्वालिटी पे सबसे ज़्यादा फोकस किया जाता है और कंपनी भी सबसे ज़्यादा यहाँ पर फोकस रहती है कैमरास को लेकर। सेंसर्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर तीन सेंसर जो बड़े सेंसर यूज़ किए गए हैं वो रियलमी के अंदर देखने को मिल जाएंगे। लाइक इसके अंदर आपको वन ट्वेंटी एक्स जूम का सबसे पहले तो हाईलाइट देखने को मिलती है रियर साइड पे कैमरा के अंदर। और इसके अंदर जो स्पेशल लेंस जो वो सिक्सटी फोर का है, ओमनी विजन पेरिस्कोप पोर्ट्रेट लेंस, जो कि यहाँ पर स्पेशली पोर्ट्रेट के लिए डिजाइन किया है।
इसके अंदर आपको थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। प्राइमरी लेंस सभी फोन के अंदर आपको पचास मेगापिक्सल के देखने को मिल जाते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो है दो लेंस आप वीवो के फोन में यूज़ करें, जिसमें आपको एक अल्ट्रा वाइड लेंस मिलता है और एक प्राइमरी लेंस आपको देखने को मिल जाएगा। स्मार्ट और लाइट का सपोर्ट आपको v30e में यहाँ पर दिया गया है। और उसी के साथ साथ अगर सी फोर की मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी दो लेंस आते हैं फ़ोन के अंदर, जिसमें पचास मेगापिक्सल प्राइमरी लेंस है और आठ मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड लेंस आता है, जो कि फिक्स फोकस के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। फील्ड ऑफ व्यू अगर देखें, सबसे ज़्यादा जो अल्ट्रा वाइड लेंस में मिलता है वो तीन फ़ोन में दिया गया है, लाइक वीवो, वन प्लस और रियलमी के फ़ोन में वन वन टू डिग्री तक आप यहाँ पर जो है फील्ड ऑफ व्यू को कवर कर पाएंगे इनके अल्ट्रा वाइड की हेल्प से। और यहाँ पर अगर देखें तो पोर्ट्रेट के लिए स्पेशल लेंस आपको ओप्पो के अंदर भी देखने को मिल जाएगा, जो कि थर्टी टू मेगापिक्सल के साथ आता है। कैमरा के अंदर की चीज़ों की बात करें तो वीडियो रेजोल्यूशन अगर देखें आप तो यहाँ पर वीवो के फोन में आपको फोर के थर्टी एफ पी एस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। लास्टली यहाँ पर आप इस फोन के अंदर high resolution four K thirty F P S तक कैप्चर कर सकते हैं। वन प्लस में भी आपको ये चीज़ दी गई है और आपको रियलमी के फ़ोन में फोर के थर्टी एफ पी एस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। और लास्ट अगर ओप्पो के फ़ोन में देखें तो यहाँ पर भी ये phone four K thirty F P S का सपोर्ट करता है। साथ साथ यहाँ पर अगर देखें तो नेचुरल कलर के ऑप्शन आपको वीवो के फ़ोन में यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। लाइक इसके अंदर अल्ट्रा स्टडी मोड वगैरह तो आपको दिया गया है। और फोटो की क्वालिटी अगर देखें तो स्पेशल फीचर जो डाल कर दिया है वीवी टेक्सचर और नेचुरल ऑप्शन का। और साथ ही अगर देखें तो पोर्ट्रेट में आपको टू एक्स ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। माइक्रो मूवी के नाम से स्पेशल फीचर यहाँ पर ऐड किया गया है, जो कि व्लॉगिंग वगैरह के लिए काफ़ी बेटर होता है। छोटे छोटे मिनी व्लॉग आप डायरेक्टली इससे फोन से क्रिएट कर सकते हैं। और मोर वाले ऑप्शन में जो कि हाईलाइट फीचर है वो सुपर मून वाला है। लाइक आप इस फोन के अंदर यहाँ पर सुपर मून से ट्वेंटी एक्स तक क्लोज जाकर अपने फोन के अंदर चांद का फोटो यहाँ पर क्लिक कर पाएंगे। और इन सभी के अंदर अगर देखा जाए तो यहाँ पर पोर्ट्रेट लेंस रियलमी के अंदर जो है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के साथ आता है, जो कि सबसे ज़्यादा यहाँ पर बड़ा लेंस डालकर दिया है कंपनी ने। और फोटो पोर्ट्रेट की बात करें तो थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। प्लस यहाँ पर स्ट्रीट फोटोग्राफी के लिए खास करके ध्यान गया है। आप अगर किसी भी चीज़ का मोशन में अगर फोटो क्लिक करना चाहते हैं तो वो उसके लिए स्पेशल चीज़ दी गई है और उसको जूम करके डायरेक्टली आप किसी भी सिंगल टैप से आप उसके ऊपर जूम कर पाएंगे। काफ़ी बेहतरीन सी ये चीज़ हमें लगी कि आप उसे जूम इन जूम आउट किसी भी टैप से कर सकते हैं। तो ये इसके अंदर फोटो की क्वालिटी और भी ज़्यादा बेहतरीन हो जाती है। और मोर वाले ऑप्शन में ड्यूअल वीडियो मोड आपको देखने को मिल जाएगा, प्रो मोड है, लॉन्ग एक्सपोजर वगैरह है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। और स्लो मोशन स्पेशली अगर देखा जाए तो आप one zero eight zero, one twenty F P S और सेवन ट्वेंटी पिक्सल पर टू फोर्टी एफ पी एस तक यहाँ पर स्लो मोशन वीडियो निकाल सकते हैं। फ्रंट साइड सेल्फी कैमरा की बात करें तो आपको वीवो के फोन में सबसे बड़ा सेंसर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा फ्रंट सेल्फी के लिए, जिसमें पचास मेगापिक्सल का सेंसर आपको यूज़ किया है। इसमें आपको फोर के रेजोल्यूशन फ्रंट साइड पर भी यहाँ पर शूट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये चीज़ थोड़ी सी यहाँ पर इसको अलग सा बनाती है। फोर के थर्टी एफ पी एस का सपोर्ट जो कि वीडियो रेजोल्यूशन में वीवो के फोन में सबसे ज़्यादा मिलता है, बाकी सब में आपको one zero eight zero sixty F P S, thirty F P S से ही काम चलाना पड़ेगा। लेकिन अगर एक और चीज़ देखी जाए यहाँ पर तो सबसे लो जो सेल्फी सेंसर आपको यूज़ करा है वो आपको वन प्लस के फ़ोन में मिलता है, जो कि सोलह मेगापिक्सल के साथ ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। बात अगर वीडियोग्राफी की की जाए यहाँ पर तो सभी फोन के अंदर ओ I S का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, मतलब स्टेबिलिटी तो ऑब्वियसली सभी फोन के अंदर यहाँ पर दी गई है, लेकिन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें आपको रियलमी और फ्रंट सेल्फी में वीवो के फोन में यहाँ पर देखने को मिल जाती है। वीडियो क्वालिटी के साथ अगर साउंड क्वालिटी बेटर हो तो ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा बेटर फील आपको हो जाएगा, because इसके लिए एक्स्ट्रा स्पेशल से आपको ईयरफोन वगैरह या फिर किसी भी चीज़ की जरूरत नहीं पड़ती है। आप उसके साथ साथ अगर देखें तो ड्यूअल स्पीकर का सपोर्ट आपको तीन फोन में देखने को मिल जाता है, लाइक वन प्लस, रियलमी और ओप्पो के फ़ोन मिलता है। साथ साथ आपको स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट आपको जो है वन प्लस के फ़ोन में देखने को मिल जाएगा। बाकी सिंगल स्पीकर वीवो के फ़ोन में दिया, लाउडनेस ऑब्वियसली काफ़ी हाई आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके अंदर आपको ऑडियो बूस्टर का सपोर्ट वन वन फिफ्टी परसेंट तक यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। परफॉर्मेंस की अगर बात निकलती है तो सबसे पहला नाम अगर देखा जाए यार मिड रेंज सेगमेंट और फ्लैगशिप रेंज हो तो यहाँ पर सबसे पहले वन प्लस को कंसिडर किया जाता है कि सबसे ज़्यादा अच्छा सपोर्ट आपको यहाँ पर जो प्रोसेसर का है वो इसी फ़ोन में नजर आता है, क्योंकि यहाँ पर मिड रेंज प्राइस की बात हो चाहे फ्लैगशिप हो वो इसके अंदर काफ़ी बेहतरीन से यहाँ पर सपोर्ट किया जाता है। अगर वन प्लस की बात की जाए तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री का सपोर्ट मिलता है, जो कि इस प्राइस पॉइंट पर सबसे ज़्यादा एक्सट्रैक्टिव अगर देखा जाए तो इसी के अंदर आपको प्रोसेसर क्वालिटी मिलेगा। प्लस यहाँ पर ऑक्सीजन ओ एस फोर्टीन पर बेस्ड ही आता है, तो आपको यहाँ पर ब्लोटवेयर एप्लीकेशन बिल्कुल ना के बराबर दिखते हैं। बाकी यहाँ पर फनटच ओ एस फोर्टीन पर अपडेट आता है वीवो के फ़ोन में, जो कि स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन का सपोर्ट मिलता है, और मीडियाटेक सपोर्ट आपको मिल जाएगा ओप्पो के फ़ोन में, जो कि सेवन जीरो फाइव जीरो के साथ यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ऑब्वियसली परफॉर्मेंस के मामले में सभी फ़ोन काफ़ी बेहतरीन से, लेकिन हायर परफॉर्मेंस क्वालिटी ऑब्वियसली आपको यहाँ पर वन प्लस के फ़ोन में देखने को मिल जाती है। तो गेमिंग वगैरह एक्सपीरियंस ऑब्वियसली काफ़ी ज़्यादा बेटर इस फोन में आपको देखने को मिल जाता है। कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर आप देखें वाईफाई सिक्स का सपोर्ट सभी फोन में, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री पर बेस्ड कनेक्टिविटी आपको ऑब्वियसली यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। रैम टाइप अगर देखें तो L P D R four X से ही आपको सभी फोन में काम चलाना पड़ेगा। U F S storage थोड़ा थोड़ा डिफरेंट है, आपको ओप्पो के फोन में यहाँ पर थ्री पॉइंट वन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बैटरी बैकअप की अगर बात की जाए तो यहाँ पर सबसे पहले तो देखा जाए रियलमी का फोन सबसे ज़्यादा वेटेड है, तो ऑब्वियसली इसमें कैमरा मॉडल काफ़ी ज़्यादा आपको बड़ा देखने को मिल जाएगा। और बैटरी के मामले में इस फोन के अंदर आपको मिलता है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी का सपोर्ट, जिसमें सिक्सटी सेवन का वॉट का चार्जर बॉक्स में दिया। लेकिन सबसे ज़्यादा बैटरी अगर देखी जाए तो जहाँ पर आपको वीवो के v30e में देखने को मिलती है, जिसमें पचपन सौ एम एच की बैटरी डालकर दी आपको। चार्जर भी आपको यहाँ पर बड़ा मिलता है, फोर्टी फोर what का चार्जर आपको इस फोन में देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक और एडवांटेज लेकर जाता है वन प्लस का फोन, क्योंकि पचपन सौ एम एच की बैटरी इसमें दी जा रही है और चार्जर कैपेसिटी भी सबसे ज़्यादा यहाँ पर हंड्रेड वोट का चार्जर आपको बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो ये कुछ चीज़ें थी यहाँ पर अगर देखें इस फोन के अंदर, तो जैसे कि फ्रेंड ये कुछ चीज़ें थी सभी फोन्स के अंदर अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें आपको देखने को मिल रही है। बाकी अगर प्राइस पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर प्राइस के मामले में हल्का फुल्का हज़ार दो हज़ार रुपये के फर्क आपको नजर आएगा। आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी वाला वेरिएंट अगर किसी भी फोन का परचेस करते हैं तो वी थर्टी यहाँ पर मिलता है आपको अट्ठाईस हज़ार की कीमत में, वन प्लस मिलता है आपको पच्चीस हज़ार की कीमत में, रियलमी का फ़ोन आपको देखने को मिल जाता है अट्ठाईस हज़ार की कीमत में, और उसके साथ ओप्पो का फ़ोन यहाँ पर reno 11, ये इस पर भी प्राइस ड्रॉप अवेलेबल है। यहाँ पर भी ये फ़ोन भी आपको अट्ठाईस हज़ार की कीमत में देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो स्पेशल एक और चीज़ अगर देखी जाए रेनो के फ़ोन की, तो यहाँ पर कैमरा के अंदर अगर किसी भी फोटो को आप कैप्चर करते हैं तो ये सबसे खास एक चीज़ लगती है कि ये डायरेक्टली ए आई जनरेट करके उसको कैप्चर यहाँ पर जो है इसका पूरा फ्रेम बना देता है। ये हमें मोस्ट ऑफ the सभी इस किसी भी फ़ोन के अंदर ना होते हुए ये हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलता है। डायरेक्ट इसमें सेव भी कर सकते हैं और अगर इसका प्रीव्यू लेंगे आप तो यहाँ पर आप देखेंगे पूरा इसको एज कटिंग करके ये डायरेक्टली यहाँ पर बना देगा। इतना ज़्यादा खास नहीं है बट फिर भी आपका काम यहाँ पर चल जाएगा। तो ये कुछ डिफरेंसेस थे इन सभी फ़ोन के अंदर। आपको कौन सा फ़ोन ज़्यादा पसंद आया वो कमेंट सेक्शन में मेंशन जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए Tech House की फैमिली के साथ।